इस राजिस्तान का रहने वाला है और इटावा में पकड़ा गया है इटावा के एकदिल थाना छेते के कल्यानपुल गाओं में सुनील नाम के चोर को चोरी करना उस समय भारी पड़ गया जब उसे पवन नाइक नाम के बच्चे को ले जाते हुए ग्रामीडो ने पकड़ लिया ग्रामीडो ने चोर को पकड़ कर थाना एक दिल पुलिस को फोन कर दिया फोन करने के घंटो बाद भी जब पुलिस घटना सलबर नहीं पूची तो फिर गुसाए ग्रामीडों ने चोर के उपर अपना जम कर गुसा निकाला कानून को हाथ में लेते हुए ग्रामीडों ने चोर के कपड़े उतार कर उसे घंटों खेतों में ले जाकर बरबरता से पीटा बच्चा चुराने के चोर को ग्रामिडों ने इस कदर पीटा कि चोर चोरी ना करने की कसने खाने लगा राजिस्तान का रहने वाला है और बाद में चोर ने भीड के सामने अपना गुनाह भी कुबूल कर लिया अलिग आयाख सब्सक्राइब्ससब्सरक जाभ मोजु हो पखेदेर जो humor प्याए चिनल्य के उऩया कि सभय हुखने मेरा बाइपनाख से भासाष़ने उसको पकड़ने उसके बासाने ख़ग मेरा नाले पहल असके बोखने लगा पर मौब दूट गए ने रहीया पुलिस मामले की जाच कर रही है एक जैसे मैंने बताया एक जो वेक्ती है वो एक बच्चे को उठा के 14-15 साल के बच्चे को उठा के वो लेके जा रहा था और उस जब बच्चे ने विरोथ किया तो कुछ उसकी आवाद सुनके वो ग्रामीड वहाँ पे इकठे हुए और उन्हें इसको दोड़ाया और दोड़ाने के बाद में उसको पकड़के पुलिस के हवाले इसको सौप दिया है मेरे दुवारा अभी थाने में उसको बेसिक उसका जो है उसको चेक भी किया गया कहीं कोई ऐसी जाहिरा चोट नहीं है कहीं कोई जसा बता रहे हैं वैसी कोई incident नहीं है और हिदायत के रूप में उसका medical भी करा दिया जाएगा ऐसी कोई बात नहीं है बहुत सूजबूच का परीचे देते हुए बहुत समझदारी का परीचे देते हुए ग्रामिड़ों ने इस वेक्ति को पकड़ के और थाने को पुलिस को सौपा है और अब पुलिस जो है इससे पूस्ताच करके इससे आगे में क्या इसका मोड़स अपरांडी था तो पर सवाल ते इस बात का है कि जब समय रहते पुलिस को बच्चा चोर के बारे में सूचित कर दिया गया था तो फिर आखिर इक दिल थाना पुलिस ने घटना स्थल पर पहुँचने में इतनी देर क्यों लगाई अगर भीड के कानून के हाथ में लेने के बाल चोर की मौत हो जाती तो उसका जिम्मेदार कौन होता